नमस्कार दोस्तों, InFocus Civil Academy में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हम लोग डेली बेसिस पर टारगेटेड तरीके से हिंदी की तैयारी कर रहे हैं, जिसमें हम लोग uppcs RO/ARO और बीईओ परीक्षा की समग्र तैयारी करते हुए प्री और मेंस दोनों की तैयारी के लिहाज से हिंदी को तैयार कर रहे हैं डेली बेसिस पर। और इस क्रम में आपकी ऑलरेडी छः सात वीडियोज हो चुकी हैं। आज की इस वीडियो में, आज का जो हमारा सेशन है उसमें हम इन सभी बातों को डिस्कस कर रहे होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। जो हमारा सबसे पहला टॉपिक है वो है ऐसे कोटेशंस का, और उसमें जो आज की हमारी कोटेशन है वो दरअसल दिनकर जी की एक बहुत फेमस कविता है, उससे ली गई है। और उसमें देखिए चार लाइनें ऐसी हैं जो कि क्रांतियों के समय में बहुत ज़्यादा प्रयोग की जाती है, स्पेशली जब आपकी 1975 के समय में जो क्रांति हुई थी, आपातकालीन स्थितियां जो थी उनके विरुद्ध जो क्रांति हुई थी, उसमें ये जो है बहुत ज़्यादा चर्चित हुई थी। तो देखिए, हुंकारों से महलों की नींद उखड़ जाती, सांसों के बल से ताज हवा में उड़ता है, जनता की रोके राह समय में ताव कहाँ, वह जिधर चाहती काल उधर ही मुड़ता है। तो इसमें इन चार पंक्तियों में दरअसल दिनकर जी यानी रामधारी सिंह दिनकर जी ये बताना चाह रहे हैं। रामधारी सिंह दिनकर ओज के बहुत प्रख्यात कवि हैं और बल्कि कहा जाए कि ओज के सबसे बड़े कवियों में ये शुमार हैं। और इन्होंने दरअसल ये बताया कि जो जन भागीदारी है, जो जन बल है, यानी जनता की एकता में जो बल होता है वो बहुत ज़्यादा है। वो जो चाहे वो करवा सकती है। वो चाहे तो महलों की नींद उखड़ जाए, मतलब जो राजमहल है या जो शासन है तो वो ताज जो है उन सभी को जो है वो परेशान कर सकती है। अगर जनता में एकता हो जाए वो अपनी बातें मनवा सकती है, वो अपने समय को परिवर्तित कर सकती है, जैसा वो चाहेगी समय उस हिसाब से परिवर्तित होगा। तो ये सभी बातें जो है बताई जा रही हैं, बहुत ही जोश के साथ इसको पढ़ते भी थे वो। तो यहाँ पर देखिए एक शब्द आ रहा है जो ताज, ताज हवा में उड़ता है, ये ताज ही है। यहाँ पे आप लोग नुक्ता नहीं लगाइए, कई लोगों का ऐसा देखा गया है कि वो नुक्ता का प्रयोग करते हैं ताज में, जो कि गलत है। तो ताज हवा में उड़ता है, ना कि ताज, ठीक है। तो इसमें बेसिकली ये जो है जन भागीदारी का कहीं पर भी कुछ आए, जैसे ही आपको कुछ कहना हो कि जैसे कोई एक समस्या है उसके खिलाफ जो है जनता को एकत्रित होना चाहिए, तो वहाँ पे आप ये लाइन डाल सकते हैं कि अगर जनता एकत्रित हो जाए तो ऐसा हो जाएगा। तो ऐसे करके आप उसको प्रयोग कर सकते हैं। अक्सर आप देखे होंगे कि क्रांतियों में आज भी, उस समय उन्नीस सौ पचहत्तर छोड़ दीजिए, आज भी कई सारी ऐसी क्रांतियां होती हैं जिनमें यदा कदा इस प्रकार की कविताओं का प्रयोग किया जाता है, क्योंकि ये ओज की कविताएं होती हैं, इस पे जो लोग धरने वगैरह में बैठे होते हैं उनमें एक अलग ही जोश, अलग ही खून आ जाता है, उनकी रगों में दौड़ने लगता है, और इसीलिए ओज की कविताओं का बहुत महत्व हो जाता है क्रांतियों में। जैसे एक पाकिस्तान में जब क्रांति हुई थी सेवेंटीज़ के दौर में, तो वहाँ पे जैसा आप लोगों को पता है कि सैन्य शासन इम्पोज कर दिया गया था, तो वहाँ पर भी एक बहुत बड़ी गज़ल गायिका थी, नाम तो मुझे अभी नहीं याद आ रहा है, तो उन्होंने एक नज़्म लिखी कि जो कि अभी बल्कि आपकी जो हाल ही में एक मूवी आई थी कश्मीर फाइल्स, उसमें भी उसको अडॉप्ट कर लिया गया, उस मतलब नज़्म को गाने के रूप में प्रयोग किया गया। वो थी, हम देखेंगे, लाजिम है कि हम भी देखेंगे, जब जुल्मों सितम के कोहे गरा रुई की तरह उड़ जाएंगे, हम देखेंगे। तो मतलब उसमें जो है ये इतनी ज़्यादा उस समय फेमस हो गई थी कि सभी महिलाएं जो है उस समय काला कपड़ा पहनना बैन कर दिया गया था और सभी महिलाएं काले साड़ी काले कपड़े पहन के और उसका तीव्र विरोध करती थी, सड़कों पर उतर जाती थी। तो ये नज्म उतनी ज़्यादा फेमस हो गई और मतलब शासन के विरुद्ध जब भी इसको फिर प्रयोग किया गया, चाहे वो जेएनयू में हो या भारत में किसी भी कोने पर जब भी शासन के विरुद्ध कोई कदम उठाए जाते थे तो उसमें इस नज्म का बखूबी खूब मतलब प्रयोग किया जाता था। तो और कश्मीर फाइल्स में भी जैसे उसको हालांकि यहाँ पर थोड़े निगेटिव वे में दिखाया गया, परंतु आप ये समझ सकते हैं कि ये न, यहाँ बताने का मतलब केवल मेरा यही है कि नज़मों या कविताओं या शायरियों का प्रयोग वो जो है ओज की स्पेशली जो होती हैं वो क्रांतियों में की जाती हैं। और इसी में जो है दिनकर एक बहुत बड़ा नाम है जो कि ओज के कवि माने जाते हैं। और इनकी ये चार लाइनें आप लोग अपने निबंधों में या फिर जीएस के आंसर्स में लिख सकते हैं। जहां पर भी आपको ये बताना हो कि जनता अगर एकत्रित हो जाए तो ये ये चीज़ें कर सकती है, तो वहां पर आप इसको बखूबी कोट कर सकते हैं। तो चलिए आगे हम लोग देखते हैं कि शुद्ध और अशुद्ध शब्द। तो अशुद्ध और शुद्ध शब्द में आज जो हम लोग को डिस्कस करना है वो है प्रफुल्लित। प्रफुल्लित नहीं होता है ये, दरअसल प्रफुल्लित इसलिए नहीं होगा क्योंकि इसमें आगे भी प्र लग गया है, तो फुल में आगे प्र लग गया है तो उसका मतलब ही हो गया प्रफुल्ल का मतलब ही अपने आप। अब उसको हम लोग इत प्रत्यय बाद में जोड़ देते हैं तो प्रफुल्लित जो है वो गलत हो जाता है, उसमें केवल उसका जो है जो सही वर्ड होगा वो होगा प्रफुल्ल। तो ये जो है प्रफुल्ल इसका सही वर्ड है, ये आप लोगों को ध्यान में रखना है। पीताम्बर, पीताम्बर नहीं होता है, ये पीताम्बर होता है, क्योंकि आपको ये पीताम्बर का मतलब होता है पीला जिसका अंबर है, अंबर मतलब आपका कपड़ा और पीला जो है पीत से बन गया, तो यानी कि पी, ये पीताम्बर नहीं बल्कि पीताम्बर होगा, ठीक है। उसके बाद देखिए मुनिगण, तो ये मैंने अभी आप लोगों को दो, कुछ दिन पहले भी इसी प्रकार का कोई एक और एग्जाम्पल आया था। तो मुनिगण, ये यहाँ पर मुनि ऐसे लिखा जाता है, लेकिन जब इसमें हम लोग गण जोड़ देंगे तो ये यहाँ पर मुनि हो जाएगा, मुनिगण, ठीक है। इसी प्रकार से मैंने आपको बताया था कि जैसे योगी होता है, इसमें हम लोग अगर वर जोड़ देंगे तो ये योगी वर हो जाएगा।
ठीक है, तो इस तरह के आप लोग चीज़ें जो है ये ध्यान में रखिएगा। कई बार ये सब पूछा जाता है, मुनिगण या पीताम्बर या फिर प्रफुल्ल। अब देखिए पीताम्बर जो है वो बोलने में भी पीताम्बर पीताम्बर ही लोग बोलते हैं, और लेकिन जब आप लोग उसको लिखेंगे तो वो दरअसल पीताम्बर होता है, क्योंकि पीताम्बर को कोई अर्थ ही नहीं होता। उसके बाद देखिए तद्भव तत्सम में अगर हम लोग आते हैं तो तद्भव तत्सम में देखिए शनिचर, शनिचर जो है वो दरअसल शनैश्चर से बना है। शनैश्चर आप लोग जैसे शनिदेव के मंदिर में देखे होंगे तो वहाँ पर भी अक्सर ही लिखा रहता है कि शनैश्चर नमः या ऐसे करके, तो वो शनैश्चर से बना है शनिचर, ठीक है। और सलोना, सलोना जो वर्ड बना है वो सवा सलावण्य से बना है, सलावण्य से सलोना वर्ड बना है। तत्सम शब्द है सलावण्य, उससे तद्भव जो है उससे उद्भूत होते हुए सलोना वर्ड बना है, ठीक है। और लावण्य मतलब आपको पता ही है सुंदरता होती है, तो सलावण्य मतलब सुंदरता के साथ जो, और उसी से सलोना बन गया है। गेहूं का वर्ड जो है आप लोगों को पता है गोधूम इसका तत्सम शब्द होता है। गेहूं का गोधूम, आप लोगों को वैदिक काल में भी ऐसा उल्लेख मिलता है कि वहां पे गेहूं को गोधूम ही बोला जाता था, क्योंकि वहां पर संस्कृत जो है वो आम जन की भाषा हुआ करती थी। तो इस प्रकार से गेहूं का तत्सम हो गया गोधूम, सलावण्य का मतलब सलोना और शनैश्चर का मतलब शनिचर। उसके बाद देखिए वाक्यांश के लिए एक शब्द पर अगर हम लोग आते हैं तो आज का जो सबसे पहला है वो है जो बड़ों का आदर करना ना जानता हो, यानी कि जो बड़ों का आदर करना ना जानता हो उसको बोलते हैं निरीश। निरीश शब्द है निरीश। ये देखिए नया शब्द है, आप लोगों को जनरली नहीं पूछा गया, ये पूछा भी नहीं गया और ज़्यादातर लोगों को नहीं पता होता है, लेकिन ये आपकी पी एन पांडे और जो हरदेव बाहरी बुक है उन दोनों में दिया हुआ है। नया वर्ड है निरीश शब्द, इसका मतलब होता है जो बड़ों का आदर करना न जानता हो। अगला वर्ड है पुत्री का पुत्र या पुत्री की पुत्री। तो देखिए पुत्री का पुत्र यानी जो आपके नाना हैं, नाना जो है आपको, अगर आप लड़के हैं तो नाना आपको दौहित्र बोलेंगे और अगर आप लड़की हैं तो आपको दौहित्री बोलेंगे। तो वो जो है दौहित्र और दौहित्री होता है। तो पुत्री का पुत्र दौहित्र, पुत्री की पुत्री दौहित्री, ठीक है। उसके बाद अगला देखते हैं जिसके मन में मत्सर ना हो, निर्मत्सर। ये तो समझ में आ रहा है, मत्सर का मतलब होता है ईर्ष्या, कि जिसके मन में कोई जलन की भावना ना हो उसको बोलते हैं निर्मत्सर, ठीक है। और उसके बाद देखिए विलोम शब्द देखते हैं। विलोम शब्द में आज जो हम लोग को पढ़ना है वो है पहला तो पंडित। पंडित का होता है उल्टा मूर्ख। पंडित यहाँ पे ये कास्ट से नहीं, पंडित दरअसल माना जाता था कि जो भी पढ़े लिखे लोग हैं उनको ही पंडित बोला जाता था। और वैसे ही ये आ, मैं एकदम शुरुआत की बात बता रहा हूँ, और वैसे ही जो है आज भी बोला जाता है कि जैसे ही वह एक महापंडित है, मतलब वो बहुत विद्वान है, तो वैसे करके पंडित जो है वो उसका उल्टा हो जाएगा मूर्ख। उसके बाद देखिए कि भूगोल, भूगोल मतलब भूगोल और खगोल जो है ऊपर अंतरिक्ष से रिलेटेड, भूगोल मतलब ज़मीन से रिलेटेड, तो भूगोल का उल्टा हो जाएगा खगोल, ठीक है। और लघुता, लघुता का उल्टा हो जाएगा गुरु, लघु का उल्टा होता है गुरु, तो लघुता का उल्टा भी गुरु हो जाएगा, ठीक है। और इसमें एक चीज़ और ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे ये गुरु में छोटे ऊ की मात्रा है कि बड़े ऊ की, तो ये देखिए छोटे ऊ की मात्रा है, तो ये गुरु जो है लघु का गुरु हो जाता है और लघुता का गुरुता हो जाएगा। उसके बाद देखिए महत्वपूर्ण जो पर्यायवाची शब्द है उनको हम लोग देखते हैं। सबसे पहला है धरोहर, यानी किसी ने आपको कोई सामान रखने के लिए दिया है तो उसको धरोहर बोलते हैं। और धरोहर का मतलब अमानत, मान लीजिए अमानत जो है उसको भी धरोहर बोल देते हैं। और साथ में उसके थाती, तो थाती भी एक वर्ड है जो कि धरोहर के ही संबंध में प्रयोग किया जाता है कि यह हमारी थाती है, यह संस्कृति या कुछ भी ऐसा है तो वो हमारी थाती है, मतलब हमारी धरोहर है, यानी कोई अमूल्य चीज़ है उसको बोल देते हैं। अगला देखिए नग्न, नग्न का मतलब होता है एक तो दिगंबर हो गया, दिगंबर मतलब दिक अंबर, तो यानी दिगंबर जो है वो बनता है आपका दिक प्लस अंबर से, दिक प्लस अंबर, तो यानी जिसने अंबर यानी कपड़े को त्याग दिया हो उसको बोलते हैं दिगंबर। और जैसा कि आपका एक जैन धर्म में ये पंथ भी था श्वेतांबर दिगंबर, तो नग्न का मतलब एक तो दिगंबर हो गया, दूसरा आपका निर्वस्त्र हो गया यानी जो वस्त्र के बिना हो निर्वस्त्र, और तीसरा हो गया अनावृत। अब देखिए यहाँ पर कई एक किताबों में भी ऐसी गलतियां मिल जाती हैं कि वो लोग जो है इसको ऐसे लिखे हुए हैं, कई किताबों में, मतलब दो किताबों में हमने ये पाया कि वो लोग अनावृत लिखे हैं, तो ये गलत है वर्ड, यहाँ पे ये ता जो है वो गलत है, ये अनावृत होगा, अनावृत, क्योंकि ये कॉमन सेंस की बात है, जो आवृत होता है ये उसी का उल्टा है, ठीक है। तो आवृत का मतलब होता है ढका हुआ, जबकि आवृत्ति ये जो अगर ता दो हो जाएंगे यहाँ पे तो वो अलग हो जाता है, वो रिपीटेशन से रिलेटेड हो जाता है। ये आवृत का मतलब ढका हुआ, अनावृत का मतलब नहीं ढका हुआ, तो वो उससे बन गया आपका नग्न का पर्यायवाची में ये भी आ गया, तो दिगंबर, निर्वस्त्र, अनावृत ये हो गया, ठीक है। उसके बाद देखते हैं तो किरण, अगला है हमारा किरण। किरण को देखिए रश्मि बोलते हैं, कॉमन है। रश्मि अंशु दोनों मिलता जुलता है, रश्मि अंशु। अंशु में बड़े ऊ की मात्रा नहीं है बल्कि छोटे ऊ की मात्रा है, यह ध्यान रखना है आपको। उसके बाद देखिए अर्ची मरीची, अर्ची मरीची दोनों ये भी कॉमन है। मरीची आप लोग देखे होंगे मृग मरीचिका टाइप जो होता है, यानी मिराज इफेक्ट, वो किरणों से ही बनता है। तो वैसे आप याद कर सकते हैं कि मरीचि और मरीच से मिलता जुलता है अर्ची। तो अर्ची मरीचि अंशु रश्मि, ये आपके चार जो है किरण का हो गया। और एक मयूख होता है, मयूख का मतलब भी किरण होता है, ठीक है। लेकिन इसमें ध्यान देने वाली बात यह है कि जो ब्रैकेट में लिखा है आपका कि दीप्ति का मतलब प्रकाश होता है, दीप्ति का मतलब प्रकाश होता है, किरण नहीं होता है, नॉट किरण। तो ये दरअसल जो आपका प्रश्न आया था उसमें इस प्रकार का दिया हुआ था, एक ऑप्शन उसमें दीप्ति भी दिया हुआ था जो कि बहुत मतलब कॉमन लग रहा था कि दीप्ति का मतलब भी तो किरण हो सकता है, परंतु दीप्ति का मतलब होता है प्रकाश, वो किरण नहीं होता है। तो यह भी आप साथ में याद रखिएगा कि ये तो इतने इसके पर्यायवाची होते ही हैं, साथ में कौन सा नहीं होता है यह भी आप ध्यान रखिएगा। उसके बाद देखिए अगला हम लोग आते हैं कि जो महत्वपूर्ण प्रशासनिक शब्दावली, उसमें देखिए बिल ऑफ एंट्री। तो बिल ऑफ एंट्री जो है, यानी जो भी एंट्री के समय पे जो बिल होता है उसको बिल ऑफ एंट्री को बोलते हैं आगम पत्र, ठीक है। तो बिल ऑफ एंट्री, एंट्री से आगम बन गया और बिल ऑफ एंट्री आगम पत्र, ठीक है। उसके बाद देखिए कैरेक्टर रोल, कैरेक्टर रोल को बोलते हैं चरित्र पंजी, ठीक है। ये आपको कैरेक्टर से चरित्र बन गया, रोल से पंजी, ये भी आसान है, मतलब इसका एग्जैक्ट जो हिंदी मीनिंग है वही दिया गया है। तो चरित्र पंजी यानी character roll, bill of entry यानी आगम पत्र, और इनक्लोजर, इनक्लोजर का हो जाएगा संलग्नक। ये कई बार पूछा गया चुका है। इनक्लोजर का कई बार जब मैं कह रहा हूं तो दरअसल जो यूपी के अलावा जैसे राजस्थान हो गया, हरियाणा हो गया, वहाँ की भी कुछ परीक्षाओं में जो प्रशासनिक शब्दावली पूछी जाती है उनका भी मैं जिक्र कर रहा हूँ। तो उसमें ये देखने को मिलता है कि वहाँ पर इनक्लोजर को पूछा गया है और इनक्लोजर का मतलब यहाँ पर संलग्नक हो जाएगा। उसके बाद देखिए अंतिम जो हमारा है सेशन, उसमें देखते हैं कि मुहावरे और लोकोक्तियाँ। तो मुहावरे और लोकोक्तियाँ हम देखें तो सबसे पहला है आंखों का पानी मरना। आंखों का पानी मरना मतलब निर्लज्ज हो जाना, मतलब उसकी आंखों का तो पानी ही मर गया है, मतलब वो बहुत ज़्यादा निर्लज्ज हो गया, उसको अब कोई भी लज्जा या शर्म नहीं बची है, वो कुछ भी बोल देता है, कुछ भी कर देता है, तो वो उसको बोल देते हैं कि उसकी आंखों का तो पानी ही मर गया है। उसके बाद देखिए अंधे पीसे कुत्ते खाएं। अंधे पीसे कुत्ते खाएं का मतलब किसी जो है मूर्ख की कमाई दूसरे ही खाते हैं, मतलब जो व्यक्ति होता है जिसको नहीं समझ होती है, मूर्ख है जो, तो उसकी कमाई हमेशा दूसरे ही लोग खाते हैं। तो उसी को बोल रहा जा रहा है कि मतलब पीस कोई रहा है और खा कोई रहा है, तो अंधे पीसे कुत्ते खाएं, ठीक है। फिर है ढाक के तीन पात। तो ढाक के तीन पात ये इतनी ज़्यादा बार ये पूछा जा चुका है मुहावरा कि बहुत मतलब एकदम समझ लीजिए फेवरेट ही है।
आयोग का। तो ढाक के तीन पात जो है उसका मतलब होता है सदा एक सी दशा में रहना। ढाक के तीन पात मतलब सदा एक सी दशा में रहना। जैसे कि आप इसको प्रयोग कर सकते हैं अपने वाक्य में कि मान लीजिए भ्रष्टाचार को मिटाने के लिए सरकार ने कई सारे कदम उठाए, या काला धन को वापस लाने के लिए सरकार ने कई सारे कदम उठाए, परंतु आज भी इस मामले में स्थिति ढाक के तीन पात वाली ही बनी हुई है। तो इस तरीके से आप मतलब इसका वाक्य प्रयोग भी कुछ ऐसा कीजिएगा, यूनिक कीजिएगा, जिससे कि आपकी छवि भी उसमें नज़र आए, आप एग्जामिनर को ये समझ में आए कि आपने जो मुहावरे का अर्थ लिखा है उसमें आपके कुछ गुण भी उसको नज़र आए और वो समझ में आए कि आपको वाकई में ज्ञान है चीज़ों का, और उसको समसामयिकी से रिलेट कर दें या फिर किसी अन्य योजना से रिलेट कर दें, कुछ ऐसा कर दें तो ज़्यादा अच्छा माना जाता है। तो चलिए, ये था हमारा आज का सेशन, उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।